नमस्कार, खबरों का पंचनामा में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। दुनिया भर में बजा मोदी का डंका, जी सात की बैठक में बाइडेन ने की जमकर तारीफ। भारत से सात गुना छोटे देश में PM की धमक से परेशान चीन। Karnataka में चुनावी वादों से मुकरी Congress, चुनाव से पहले किया बेरोजगारों को भत्ता देने का ऐलान, सरकार बनने के बाद की शर्तें लागू। 2024 से पहले विपक्ष को एकजुट करने दिल्ली आए nitish Kumar, मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal से की मुलाकात, Siddaramaiah की ताजपोशी का नहीं मिला था निमंत्रण। नए संसद भवन पर सियासत तेज, Rahul Gandhi ने बोला हमला, कहा प्रधानमंत्री नहीं राष्ट्रपति को करना चाहिए नए संसद भवन का उद्घाटन। पाक के पूर्व प्रधानमंत्री imran khan का audio leak, अमेरिका से मदद की मांगी भीख, हत्या का सता रहा डर।
And all we want is the rule of law, the constitution, you know, uh, uh, fundamental rights. We just want um, a statement highlighting what is happening. Uh, and that would really help us. When Maxine, someone like you speaks out, it makes a, a lot of waves in our country. Thank you.
खबरों की शुरुआत में बात करेंगे PM मोदी के विदेश दौरे की। PM मोदी इन दिनों विदेश दौरे पर हैं। जापान के हिरोशिमा में जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल होने के बाद आज PM Papua New Guinea पहुंचे। प्रधानमंत्री का ये दौरा बेहद अहम है क्योंकि Papua New Guinea जाने वाले PM मोदी भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं। ये एक ऐसा देश है जिसका आकार भारत से लगभग सात गुना छोटा है और PM का यहां जाना चीन के प्रभाव को कम करने का एक बेहद महत्वपूर्ण मौका भी माना जा रहा है। आपको बता दें, इससे पहले क्वाड देश के नेताओं की बैठक भी हुई जिसमें अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने PM मोदी की जमकर तारीफ की है। डॉक्टर साहब, किस तरह अहम माना जा रहा है PM का ये विदेश दौरा?
देखिए, अभी एक तस्वीर आई है, जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, Papua New Guinea में वो प्रधानमंत्री वहां पे लैंड कर चुके हैं। पहली बार Papua New Guinea के इतिहास में किसी विदेशी प्रधानमंत्री को रात में बहुत ही स्पेशल तरीके से प्रोग्राम उनको जो welcome किया गया है, ये अभूतपूर्व बताया जा रहा है Papua New Guinea के प्रेस के द्वारा। और सबसे बड़ी बात, ये हिंदुस्तान के विपक्ष के नेताओं के मुंह के ऊपर जो तमाचा आज पड़ा है, ये केजरीवाल कहता है अनपढ़ प्रधानमंत्री, Congress वाले कहते हैं बस शो ऑफ हो रहा है। आज एक ऐसी चीज हुई है जिस पे हर हिंदुस्तानी को फक्र होना चाहिए। James Marape वहां के प्रधानमंत्री हैं, खुद वो रिसीव करने के लिए वहां पे खड़े थे और प्रधानमंत्री मोदी अपने प्लेन से नीचे उतरते हैं, पैर छू के उनका स्वागत किया गया। ऐसा नजारा दुनिया के इतिहास में पहली बार देखा गया है। ये रिस्पेक्ट दुनिया में प्रधानमंत्री मोदी ने कमाया है कि विदेश धरती पे आप जा रहे हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन है Papua New Guinea का, साउथ चाइना सी, जिसके ऊपर पूरी तरीके से कब्जा करना चाहता है चीन, उसके ठीक साउथ ईस्ट के अंदर ये पूरा द्वीप समूह है Papua New Guinea का। और क्यों ये रिस्पेक्ट है? क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ये जो सोलर एनर्जी के लिए लड़ रहे हैं कि दुनिया में डीजल और जितने भी जो कार्बन डाइऑक्साइड एनर्जी के लिए जो इस्तेमाल होता है उसको रोकने के लिए, ताकि सी लेवल जो है वो राइज ना करे। हम लोगों के लिए, हिंदुस्तान के लिए ये एक प्रॉब्लम है, लेकिन वो आइलैंडर्स के लिए, उस तरह के देश जो आइलैंड पे हैं, उनके लिए ये जीवन और मरण की कहानी है। तो आप देखिए कि क्या अचीव कर रहे हैं आप। एक मुल्क जा रहे हैं, वहां का प्रधानमंत्री आपको पैर छू करके स्वागत कर रहा है और दुनिया का सबसे ताकतवर मुल्क का राष्ट्रपति वो पैदल चल के आपकी दिशा की ओर आता है, आपसे अभिनंदन करता है, आपका स्वागत करता है। ये तस्वीरें हिंदुस्तान तो छोड़ दीजिए, प्रधानमंत्री के खिलाफ षड्यंत्र रचने वाले, चाहे वो चीन के अंदर बैठे हों या पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए हों, उनके लिए उनके कलेजे पे ये छुरी चल रही होगी। जिस हिसाब से ये सक्सेसफुल दौरा रहा है प्रधानमंत्री का, ये बेमिसाल है।
जी बिल्कुल, भारत से सात गुना छोटे देश में मोदी की धमक से चीन की हवाइयां उड़ गई हैं। वहीं Karnataka के नए नए मुख्यमंत्री Siddaramaiah ने कल पहली कैबिनेट बैठक में उन पांच गारंटियों को लागू करने के आदेश जारी किए जिनका चुनाव से पहले पार्टी ने वादा किया था। लेकिन इसमें भी Congress की पोल खुल गई है। जनता को किए वादों में गोलमोल कर Congress पार्टी बेरोजगारों को तीन हजार रुपए प्रति महीना देने के अपने वादे से मुकर गई है। चुनाव से पहले पार्टी ने सभी बेरोजगारों को तीन हजार रुपए भत्ता देने का वादा किया था, लेकिन चुनाव के बाद इस स्कीम में कई शर्तों को लागू करते हुए कुछ बेरोजगारों को ही भत्ता देने की घोषणा कर दी गई है। डॉक्टर साहब, क्यों Congress अपने वादे से पलट गई?
देखिए, वादा करने में कोई पैसा थोड़ी खर्च होता है। आप एक बार सरकार बना लेंगे तब आपको दाल और आटे की भाव मालूम चलता है कि भाई खजाना में पैसा ही नहीं है। Karnataka के ऊपर साढ़े पांच लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। आपने जो स्कीम्स बनाए हैं उसमें पचास हजार करोड़ रुपए प्रति वर्ष लगेंगे और हर साल जो Karnataka का जो बजट है वो तीन लाख करोड़ का है। मतलब आपका तो बहुत सारा पैसा जो आपने कर्ज ले रखा है उसकी ब्याज में, और ये ऊपर से बर्डन आ रहा है पचास हजार करोड़ रुपए का। Rahul Gandhi जाकर के तो बोल आए, राजस्थान में भी बोल आए थे कि भाई बेरोजगारी भत्ता देंगे, अभी तक नहीं मिला। छत्तीसगढ़ में भी बोला था, अभी तक नहीं मिला। अब यहां बोल आए तो अब मालूम चल रहा है कि वहां तो अभी आदेश पास नहीं हुआ इन योजनाओं के ऊपर, लेकिन वहां खबर ये आ रही है कि इसमें कुछ शर्तें लागू होगी। शर्त किस तरीके की? इन लोगों ने कहा था सारे बेरोजगार को, अब ये कह रहे हैं कि नहीं, 18 से 25 साल के बीच के लोगों को ही मिलेगा। अच्छा, 18 साल में कौन ग्रेजुएट हो जाता है, ये अकलमंद Rahul Gandhi बताएंगे। उसके बाद एक और शर्त रख दी कि जो पहले ग्रेजुएट हो चुके हैं उनको नहीं, जो इस साल ग्रेजुएट होंगे करंट ईयर में, मतलब जो अभी एग्जाम देंगे या जिनका एग्जाम पास होने वाला है, मतलब एक बैच के लोगों को जो इस बार ग्रेजुएट होंगे उनको, जो डिग्री वाले होंगे उनको तीन हजार और जो डिप्लोमा वाले होंगे उनको पंद्रह सौ रुपए दिया जाएगा। तो वादा क्या किया था और यहां घालमेल क्या कर दिया। यह सही है, देश की जनता को ऐसे ही सीख लेने की आवश्यकता है। आप फ्री के चक्कर में फ्रॉड लोगों को वोट करोगे तो आपके साथ यही हश्र होगा। यही काम मुस्लिम समुदाय करते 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 दलितों से बदतर हो गई है। Karnataka एक बड़ा, एक डेवलप्ड स्टेट बनकर के उभर रहा था। इस तरह के लोग अगर सरकार में होंगे तो ये बिहार और झारखंड बनने में Karnataka को टाइम नहीं लगेगा।
जी बिल्कुल, चुनाव से पहले वोट के लिए Congress ने फ्री का लॉलीपॉप दिखाया और अब सरकार बनने के बाद जनता के साथ ही धोखा कर दिया। अगली खबर में बात करेंगे केजरीवाल और नीतीश की मीटिंग की। Karnataka में Siddaramaiah की ताजपोशी के बाद फिर एक बार विपक्ष को एकजुट करने पर जोर दिया जा रहा है। इसी सिलसिले में बिहार के मुख्यमंत्री nitish Kumar Arvind Kejriwal से मिलने पहुंचे। इस दौरान नीतीश के साथ में तेजस्वी यादव, मनोज झा, ललन सिंह और संजय झा भी मौजूद रहे। हालांकि नीतीश इससे पहले भी अपने दिल्ली दौरे के दौरान सीएम केजरीवाल से मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन शपथ ग्रहण समारोह में केजरीवाल को निमंत्रण न दिए जाने के बाद अब फिर से नीतीश दिल्ली उनसे मुलाकात करने पहुंचे हैं। डॉक्टर साहब, पहले तो Congress ने केजरीवाल को बुलाया नहीं और अब क्यों nitish Kumar को भेजा?
देखिए, ये nitish Kumar हिंदुस्तान की राजनीति के पनौती बन गए हैं। दिक्कत क्या है कि वो अखिलेश से मिल लिए, ममता से मिल लिए, पटनायक साहब से मिल लिए, केजरीवाल से मिल लिए, उद्धव ठाकरे से मिल लिए, और किस लिए कि Congress के छत्र छाया में सबको लड़ना है। इनमें से कोई गया ही नहीं। जब कोई नहीं आया और ये लोग नाराज हो गए कि भाई आप तो आए थे कि Congress के साथ मिलकर के बीजेपी को हराने के लिए सारे देश को एकजुट होना है, तो आप क्या करेंगे? तो वो माफी मांगने के लिए गए होंगे शायद, या कोई नया पहाड़ा जो है वो पढ़ाने के लिए गए होंगे। दिक्कत क्या है, किसके पास गए वो तो अलग प्रॉब्लम में फंसा हुआ है, शक्ति छिन गई। आप ये कह रहे हो भाई बीजेपी के खिलाफ सब Congress वांग्रेस सब लोग एक साथ मिलकर के आएंगे, मालूम चल रहा है कि ये अपने केजरीवाल से मिलकर के निकलते हैं और संदीप दीक्षित, शीला दीक्षित के बेटे और अजय माकन Congress पार्टी के दोनों लीडर हैं, बड़े लीडर हैं, वो केजरीवाल की तरफ तो खोल देते हैं अपना। वो कहते हैं कि बड़ा फ्रॉड आदमी है ये, ये जो शक्ति जो सर्विसेज की जो मिली, अभी क्या चल रहा है मसला, ये गाली गलौज धमकियां आईएएस ऑफिसर के साथ और हर दिन झूठ के ऊपर अपनी राजनीति, शीश महल बचाने के लिए केजरीवाल कुछ भी कर सकता है अभी, क्योंकि उसकी पूरी स्टेक, उसकी पूरी राजनीति इस शीश महल पर टिकी हुई है। जांच के आदेश हुए नहीं, सीबीआई इसकी जांच में घुसती ही है कि इनको गिरफ्तार किया जाएगा, क्योंकि ये जो 9 लाख का जो पर्दा लगाया गया है और ये जो 4 लाख रुपए का कमोड ये खरीद करके अपने बाथरूम में लगाए हैं, इससे तो ये बच नहीं सकते। कोई कानून, कोई एजेंसी, कोई nitish Kumar, कोई Congress इसको बचा नहीं सकती और Congress पार्टी इनके साथ खड़ी नजर नहीं आ रही। तो ये दिक्कत है। Nitish Kumar को काम नहीं है बिहार में, ये मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम ये बेरोजगार हैं, इनके पास कोई काम नहीं है, बिहार को गर्त में इन लोगों ने डाल ही दिया है। वो देश की राजनीति संभालने में जुटे हुए हैं। तो ये बिहार के लोगों को भी त्रासदी है। बिहार के लोगों को मुख्यमंत्री के दफ्तर के बाहर खड़े हो जाना चाहिए कि भाई तुम अगर राजनीति करना है तुमको देश भर का, तो फिर इस्तीफा दो, किसी आदमी को दो जो काम कर सकता है। ये नेतागिरी करने के लिए आपको आपको जो है लोगों ने चुना है। तब देखिए अब ये सारे लोग मिलकर के क्या गुल खिलाते हैं।
जी बिल्कुल, Congress ने शपथ ग्रहण में विपक्ष का शक्ति प्रदर्शन तो किया, लेकिन केजरीवाल को नहीं बुलाया, जिसके बाद अब फिर से नीतीश केजरीवाल को विपक्षी एकता के लिए मनाने दिल्ली पहुंचे हैं। आगे बात करते हैं नए संसद भवन पर गरमाई सियासत की। नए संसद भवन का निर्माण कार्य पूरा हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वीर सावरकर की जयंती पर 28 मई को देश की नई संसद का उद्घाटन करने वाले हैं, लेकिन इसे लेकर अब सियासत तेज हो गई है। Congress नेता Rahul Gandhi ने ट्वीट कर सरकार को घेरा है और कहा है कि नए संसद भवन का उद्घाटन प्रधानमंत्री को नहीं करना चाहिए, बल्कि इसका उद्घाटन राष्ट्रपति को करना चाहिए। डॉक्टर साहब, क्यों Rahul Gandhi अब नई संसद भवन पर राजनीति कर रहे हैं?
देखिए ये लोग चाहते हैं कि सब कुछ गांधी के नाम से हो, जवाहरलाल नेहरू के नाम से हो, इंदिरा गांधी के नाम से हो। ये खानदानी लोग हैं, इनको लगता है कि देश पे इनकी बपौती है।
शर्म आनी चाहिए Rahul Gandhi को। सारे कुकर्म, सारे प्रोपेगेंडा, सारा तिकड़म तुमने भिरा लिया कि किसी तरीके से यह संसद भवन ना बने। मैं देख रहा था मूर्खों की टोली Congress पार्टी के प्रवक्ता करके कह रहे हैं कि भाई नई बिल्डिंग बनानी क्या जरूरत, भाई नई बिल्डिंग बननी चाहिए। Congress पार्टी मनमोहन सिंह सरकार के दौरान ही पार्लियामेंट के अंदर में सरकार ने कहा था कि सौ साल से ज्यादा पुराना हो गई पुरानी बिल्डिंग, अब नई की जरूरत है। नई की इसलिए भी जरूरत है कि पॉपुलेशन बढ़ रहा है, संख्या बढ़ानी है सांसदों की, तो हमारे पास ऐसी बिल्डिंग होनी चाहिए जिसमें लोकसभा राज्यसभा में सीटें भी बढ़ाई जा सके और उनके लिए जगह हो। ये Congress पार्टी के दौरान हुआ, लेकिन ये तो माल कमाने के लिए ये सारी बिल्डिंग्स बनाते हैं। भाई आप ये बता दो, सत्तर साल में ऐसी कौन सी सरकार आई कि इतनी बड़ी परियोजना अपने रिजीम में शुरू करती हो और अपने ही शासनकाल में खत्म कर देती हो, वो भी बिना माल खाए। तो ये तो एक बड़ी दिक्कत है। अब Rahul Gandhi को किसने क्या समझाया वो पता नहीं, लेकिन जो आइडिया लग सकता है वो ये कि ये संसद भवन तो बहुत ही विशाल, बहुत ही बेहतरीन बनाया गया है, तो इस संसद भवन के जरिए अगले 200 साल 300 साल तक तो प्रधानमंत्री मोदी का नाम मिटेगा नहीं। बनाया भी, inaugurate भी किया, तो प्रधानमंत्री मोदी का नाम तो इस बिल्डिंग से जुड़ जाएगा। Rahul Gandhi और ये तुच्छ कांग्रेसियों और विपक्षियों को लगता है कि वो कि प्रधानमंत्री मोदी अगर सत्ता से बाहर गए तो उनका नामो निशान ये लोग मिटा देंगे। ये गलतफहमी के शिकार में Rahul Gandhi ने ऐसा बयान दिया है। पार्लियामेंट के ऊपर, पार्लियामेंट के उद्घाटन का अधिकार उसी को है जो जनता के द्वारा चुना जाता हो, और प्रधानमंत्री मोदी से ज्यादा पॉपुलर लीडर आजादी के बाद हिंदुस्तान में कोई पैदा नहीं हुआ। प्रधानमंत्री मोदी हिंदुस्तान के अकेले ऐसे चीफ प्राइम मिनिस्टर हैं जो अपने नाम पे, अपने काम पे जनता से वोट मांगते हैं और उनको बहुमत जनता देती है। इसलिए अगर कोई हकदार है तो वो सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी है।
जी बिल्कुल, अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के चलते Congress ने अब नए संसद भवन पर सियासत तेज कर दी है। आज की आखिरी खबर में बात करेंगे imran khan की लीक ऑडियो पर। पाकिस्तान में जारी हंगामे के बीच पूर्व प्रधानमंत्री imran khan का एक ऑडियो लीक होने के बाद हलचल तेज हो गई है। कभी America पर अपनी सरकार को गिराने का आरोप लगाने वाले imran Khan इस ऑडियो में एक अमेरिकी महिला सांसद से गिड़गिड़ाते हुए मदद मांग रहे हैं।
It goes a long way when someone like you, Maxime, when you uh, give a statement. But all we want is the rule of law, the constitution, you know, uh, uh, fundamental rights.
इस ऑडियो में खान अमेरिकी Congress सदस्य
We just want.
Want um, a statement highlighting what is happening, uh, and that would really help us when Max and someone like.
मैक्सिन मूर वाटर्स से उनका समर्थन करने और सहयोग देने की अपील कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, क्यों imran khan अब अमेरिका के सामने मदद के लिए गिड़गिड़ा रहे हैं?
वो इसलिए क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी को भी वो जानते हैं, वहां के सिस्टम को वो जानते हैं। अमेरिका के इशारे पे पाकिस्तान की आर्मी उठती बैठती नाचती है। पेंटागन की कठपुतली है वहां की आर्मी। वहां से ग्रीन सिग्नल अभी नहीं मिल रहा है कि भाई आप वहां पे Koo करके अपनी इमरजेंसी लगा दो, अदरवाइज पाकिस्तान में अभी तक इमरजेंसी लग गई होती। अब दिक्कत क्या है कि imran khan के कारकुनों ने, उनके कार्यकर्ताओं ने पाकिस्तानी आर्मी की इज्जत की मट्टी पलित कर दी है, दफना दिया है, और वहां की आर्मी इसका बदला लेकर के रहेगी। अगर बदला नहीं लेती है तो पाकिस्तान की आर्मी की साख मिट्टी में मिलेगी। लोग फिर आर्मी पे इस तरह से हमला करेंगे और इसका जो सबसे बड़ा नुकसान होगा वो imran khan को होगा। imran khan को दो ऑप्शन दिए गए हैं, फांसी पे लटक जाओ या फिर लंदन भाग जाओ। imran khan इसलिए जहां तहां फोन करके वो मदद की गुहार लगा रहे हैं कि उनको लगता है कि वो पाकिस्तान में रह के फिर से प्रधानमंत्री बन सकते हैं, आर्मी को विलन बना करके उनको साबित करके कि इस देश के लिए, पाकिस्तान के लिए अगर कोई सबसे बड़ी बीमारी है तो वहां की आर्मी है। ऐसा संभव नहीं है। एक दो दिन के अंदर imran khan को फाइनली गिरफ्तार किया जाएगा। आर्मी कोर्ट में इसकी सुनवाई होगी, न सुप्रीम कोर्ट बचा पाएगा ना ही उनके कार्यकर्ता उसको बचा पाएंगे। और इसीलिए जब जहाज कोई डूबता है तो सबसे पहले चूहे भागते हैं। imran khan की पार्टी के लीडर हर रोज दर्जनों की संख्या में imran khan को डेजर्ट करके छोड़ के भाग रहे हैं।
जी बिल्कुल, पाकिस्तान में सेना से पंगा लेकर बुरे फंसे imran khan अब अमेरिका से मदद की भीख मांग रहे हैं, जिसका ऑडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में मेरे साथ आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।